तो इस पार्ट की शुरुआत में हमें एक टाउन दिखाया जाता है, जहां पर कई सारे बच्चे बैठे हुए होते हैं और उनका टीचर मार्शल आर्ट के बारे में उन्हें बता रहा होता है। अब उनका टीचर उन्हें बताता है कि मार्शल आर्ट तीन प्रकार के होते हैं, fire martial art, dragon martial art और स्टार मार्शल आर्ट। और उनके टीचर के पास ड्रैगन मार्शल सोल है, जिसके बाद उनका टीचर अपने पावर को एक्टिवेट करता है, जिसे देखकर वहां बैठे सारे बच्चे बहुत ज्यादा हैरान हो जाते हैं, क्योंकि उनका टीचर काफी ज्यादा पावरफुल होता है और उनका ऑरा भी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग था। जिसके बाद उनका टीचर अपनी पावर को यूज करते हुए एक पत्थर को पंच करता है, जिससे कि पत्थर में एक बहुत बड़ा छेद हो जाता है, जिसे देखकर एक स्टूडेंट पूछता है कि ड्रैगन मार्शल आर्ट क्या स्ट्रॉन्ग होता है, जिस पर उसका टीचर बताता है कि नहीं, fire martial art dragon martial art से काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है और एक फायर मार्शल यूजर कई सारे ड्रैगन मार्शल यूजर को एक ही साथ हरा सकता है। और तभी वहाँ पे सैम खड़ा होता है और स्टार मार्शल आर्ट के बारे में पूछता है, जिसपे उनका टीचर बताता है कि स्टार मार्शल आर्ट के बेसिक को ही सीखने के लिए बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ती है और इस मार्शल आर्ट को सीखना काफ़ी ज़्यादा हार्ड है। जिसपे सैम बोलता है कि स्टार मार्शल यूज़र क्या काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं, जिसपे उसका टीचर हाँ बोलता है। और उनका टीचर बताता है कि स्टार मार्शल आर्ट वॉरियर बनने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और इसे बहुत सारे कल्टीवेटर भी नहीं सीख पाते हैं जो कि हेवनली रेलम पे होते हैं। अब टीचर की बात सुनकर एक लड़का बाहर आता है और बोलता है, जब स्टार मार्शल आर्ट सीखना इतना ज़्यादा मुश्किल है तो कोई उसे सीखना ही क्यों चाहेगा। जिसके बाद टीचर सैम के पास आता है और बोलता है कि तुम्हें निराश होने की कोई ज़रूरत नहीं, इसे सीखने के लिए तुम्हें बस कड़ी मेहनत और अपने आप पे भरोसा होना चाहिए। जिसके बाद उनका टीचर टेस्ट की तैयारी देखने के लिए चला जाता है और हम देखते हैं कि वहाँ एक लड़का बोलता है कि आज हमारा इस एकेडमी में पहला दिन है और वे बोलता है कि मैं बता देना चाहता हूँ कि आज से तुम लोग मेरे अंडर काम करोगे। जिस बात को सुनकर सभी वहाँ पे बात करने लगते हैं कि ये कौन है, जिसपे एक लड़का बताता है कि हम इसके खिलाफ नहीं बोल सकते क्योंकि ये आयुन फैमिली का सन है। तभी हम देखते हैं कि सैम आयुन फैमिली का नाम सुनकर काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और तभी वे लड़का उठकर सैम के पास आता है और उससे उसका नाम पूछता है, जिसके बाद सैम अपना नाम बताता है और तभी वे लड़का सैम को एक किक मारकर नीचे गिरा देता है और सैम को बोलता है कि क्या तुम्हें नहीं पता कि अपने मास्टर से कैसे बात करते हैं और तुम्हारी पूरी फैमिली हमारे रहम पर पलती है और तुम लोग हमारे गुलाम हो। जिसके बाद वे लड़का सैम को एक पंच मार देता है। जिसके बाद सीन शिफ्ट होती है और हम सैम को देखते हैं जो कि एक अलग ही वर्ल्ड में पहुंच चुका था, जहां पर उसके सामने एक बहुत ही बड़ा गेट होता है। अब सैम उस दरवाजे को खोलता है तो उसके सामने एक बहुत ही बड़ा लेक होता है। अब सैम उस दरवाजे के अंदर घुस जाता है और वहां पर उगे हुए कमल को छूने की कोशिश करता है, पर वहां पे आग लग जाती है और हम देखते हैं कि तभी वहां पर एक बहुत बड़ा ड्रैगन आ जाता है और तभी सैम चिल्लाते हुए जाग जाता है। अब ये देखकर वे लड़का फिर से सैम को मारने लगता है। तभी वहाँ पर एक लड़की आ जाती है और उस लड़के को रोकती है। अब वहाँ पर उस लड़की को देखकर सभी बातें करने लगते हैं कि ये कौन है, जिसपे एक लड़का बताता है कि ये टैंग हैंग फैमिली की सन है और इसका नाम रूबी है। जिसपे वे लड़का बताता है कि ये मेरा गुलाम है और इसके साथ जो चाहे मैं वे कर सकता हूँ। जिसपे वे लड़की बोलती है, भले ही तुम इसके मास्टर हो पर तुम इसे नहीं मार सकते हो। तभी वे लड़का सैम के पास जाता और कहता है कि ये खूबसूरत लड़की तुम्हें बचाना चाहती है और आज हमारा एकेडमी में पहला ही दिन है और तुम्हें इतनी खूबसूरत लड़की बचा रही है और तुम्हें पता नहीं कि हम तुम्हारे क्वांगहू फैमिली के साथ क्या कर सकते हैं। जिसके बाद वे लड़का बोलता है कि अब तुम मुझसे माफ़ी मांगोगे या नहीं। लेकिन तभी वहाँ पे टीचर आ जाते हैं, जिसके बाद वे लड़का सैम को वहीं पे धक्का देकर चला जाता है और बोलता है कि मैं तुम्हें बाद में देख लूंगा। जिसके बाद टीचर सैम के पास आते हैं और कहते हैं कि तुम्हें ये चोट कैसे लगी, जिसपे सैम बताता है कि वे यहाँ पर गिर गया था जिस वजह से उसे यह चोट लगी थी। जिसके बाद टीचर बोलता है कि अब तुम्हारे टेस्ट का वक्त हो गया है, तुम सब मेरे पीछे चलो। और सभी स्टूडेंट टीचर के पीछे जाने लगते हैं और वे लड़का भी सैम का मजाक उड़ाते हुए वहां से चला जाता है। अब वहां पर सैम अकेला खड़ा हुआ होता है और उसे याद आ रहा होता है कि कैसे एंगवे फैमिली के लोग उनके घर पैसे लेने के लिए आए थे, पर उनके ग्रैंडफादर के पास उस वक्त कुछ नहीं था। जिसपे वे लोग सैम के ग्रैंडफादर को मारते हैं और सैम की आंट को अपने साथ उठाकर ले जाते हैं और उनके साथ बदसलूकी करते हैं, जिससे कि उनकी आंट ने सुसाइड कर लिया था। इन सब बातों को याद करके सैम काफी ज्यादा परेशान हो जाता है और वहीं पे गिर जाता है। सैम को ऐसे गिरते देख सभी लोग वहां से चले जाते हैं।